बड़े बड़े क्रूज और बड़े बड़े ह्यूज Ships को आपने ज़रूर देखा होगा। पर सवाल उठता है कि पहली बार ये शिप या क्रूज पानी में कैसे आते हैं? फ्लोटिंग आउट लॉन्चिंग इस मेथड में शिप को समुद्र के किनारे ही बनाया जाता है और जब शिप कंप्लीट हो जाता है तो उसके बे एरिया में पानी को भर दिया जाता है और उसे मेन सी से या रिवर से कनेक्ट कर दिया जाता है और सीधे उसको पानी में Launch कर दिया जाता है। ग्रेविटेशनल टाइप लॉन्चिंग जहाज़ को कॉर्नर पर लाकर ट्रेन की पटरी जैसे स्ट्रक्चर पर सेट किया जाता है और उसके बाद इसे फ्रीली छोड़ दिया जाता है। ग्रेविटी इसे अपने आप नीचे की तरफ़ खींच लेती है, इसीलिए इसे बोलते हैं gravitational type launching. Air bag launching में शिप के नीचे बड़े बड़े एयर के बैग्स लगाए जाते हैं रोलिंग टाइप के, जिनके ऊपर से शिप को रोल कराकर सी में कनेक्ट किया जाता है। मैकेनिकल टाइप लॉन्चिंग ये सबसे रिस्की लॉन्चिंग होती है। इसमें शिप या क्रूज को क्रेन या फिर हेलीकॉप्टर या एयरक्राफ्ट की सहायता से उठाकर सीधे पानी में Launch किया जाता है। जबरदस्त वैल्यू एडिशन करने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।